हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 13 August 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 13 August 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। और आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इस टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। इस वीडियो के लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं आज के अपने टॉपिक की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, केरल विधानसभा ने केरल राज्य का नाम बदलकर नया नाम क्या करने का प्रस्ताव पारित किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी केरलम। तो केरल विधानसभा ने केरल राज्य का नाम बदलकर नया नाम केरलम करने का प्रस्ताव पारित किया है। केरल विधानसभा में केरल का नाम आधिकारिक रूप से बदलकर केरलम करने का प्रस्ताव पास किया गया है। केरल राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से भारत के संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल सभी भाषाओं में राज्य का नाम बदलकर केरलम करने का आग्रह किया है। अब केरल जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। केरल के मुख्यमंत्री कौन हैं? पिनाराई विजयन। और केरल के राज्यपाल कौन हैं? आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अंतरिक्ष एजेंसी ने अपना चंद्रयान मिशन लूना 25 लॉन्च किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए रोसकॉस्मोस। तो हाल ही में रोसकॉस्मोस अंतरिक्ष एजेंसी ने अपना चंद्रयान मिशन लूना 25 लॉन्च किया है। ये अंतरिक्ष यान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के पास बोलावस्की क्रेटर पर उतरेगा और चंद्रमा की सतह पर ऑक्सीजन की खोज करेगा और साथ ही लूना 25 चंद्रमा की आंतरिक संरचना भी रिसर्च करेगा। अब जो रूस की जो स्पेस एजेंसी है रोसकॉस्मोस, इसकी स्थापना कब हुई थी? 25 फरवरी 1992 को। और इसका मुख्यालय कहाँ है? मॉस्को में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासी श्रमिकों के पंजीकरण प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए किस राज्य ने अतिथि पोर्टल को लॉन्च किया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए केरल। तो प्रवासी श्रमिकों के पंजीकरण प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए केरल राज्य ने अतिथि पोर्टल को लॉन्च किया है। इस उपयोगकर्ता अनुकूल वेब पोर्टल का उद्देश्य अतिथि श्रमिकों के पंजीकरण को सुव्यवस्थित करना और उनकी सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले मानवयुक्त समुद्रयान मिशन के लिए किस पनडुब्बी को विकसित किया गया है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी मत्स्य 6000। तो हाल ही में भारत के पहले मानवयुक्त समुद्रयान मिशन के लिए मत्स्य 6000 पनडुब्बी को विकसित किया गया है। यह राष्ट्रीय महासागर प्रौद्योगिकी संस्थान चेन्नई द्वारा विकसित एक मानवयुक्त पनडुब्बी वाहन है। समुद्रयान मिशन, इस मिशन के तहत एक मानवयुक्त पनडुब्बी तीन लोगों को समुद्र के भीतर 6 किलोमीटर तक की गहराई में भेजा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय के कंप्यूटर्स में अब माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह किस स्वदेशी ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी माया ओएस। तो रक्षा मंत्रालय के कंप्यूटर्स में अब माइक्रोसॉफ्ट ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह माया ओएस स्वदेशी ऑपरेटिंग सिस्टम का इस्तेमाल किया जाएगा। यह ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म पर आधारित नया ऑपरेटिंग सिस्टम साइबर सुरक्षा को बढ़ावा देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल यानी आईसीजी इंडियन कोस्ट गार्ड के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी एस परमेश। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं एस परमेश और इन्हीं को हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड के अतिरिक्त महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। अब भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड जो है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 18 अगस्त 1978 को। और भारतीय तटरक्षक बल दिवस कब मनाया जाता है? 1 फरवरी को। और भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड का मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व व्यापार सांख्यिकीय समीक्षा रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत व्यापारिक निर्यात में किस स्थान पर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन सी 18वें स्थान पर। तो विश्व व्यापार संघ की समीक्षा रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत व्यापारिक निर्यात में 18वें स्थान पर रहा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या सबसे ज़्यादा किस राज्य में रही है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए बिहार। तो वित्त मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वित्त वर्ष 2022-23 में प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या सबसे ज़्यादा बिहार राज्य में रही है। वित्त मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार बिहार में वित्त वर्ष 2022-23 में प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या चौरासी लाख नवासी हज़ार दो सौ इकतीस रही है। प्रधानमंत्री जनधन योजना की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2014 को की थी और इसे 28 अगस्त 2014 को शुरू किया गया था। अब प्रधानमंत्री जनधन योजना के लाभार्थियों की संख्या में बिहार जो है वो पहले स्थान पर है, जिसमें लाभार्थियों की संख्या है चौरासी लाख नवासी हज़ार दो सौ इकतीस और दूसरे नंबर पर है उत्तर प्रदेश, जिसमें लाभार्थियों की संख्या है अड़सठ हज़ार वो अड़सठ लाख आठ हज़ार सात सौ इक्कीस और नंबर थ्री पर है तमिलनाडु, जिसमें लाभार्थियों की संख्या है चौंसठ लाख छः हज़ार पाँच सौ तेरह। अब बिहार जो राज्य है इसकी राजधानी क्या है? पटना। बिहार के मुख्यमंत्री कौन हैं? नीतीश कुमार। और बिहार के राज्यपाल कौन हैं? राजेंद्र अर्लेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड ने G S A T twenty four संचार उपग्रह को चालू करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी टाटा प्ले। तो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड यानी एन एस I L ने G S A T twenty four संचार उपग्रह को चालू करने के लिए टाटा प्ले कंपनी के साथ समझौता किया है। G S A T twenty four ISRO द्वारा बनाया गया एक भारतीय संचार उपग्रह है। यह इसरो द्वारा डी टी एच सेवाओं को सुविधाजनक बनाने के लिए बनाया गया है और चार टन क्लास तक एक संचार उपग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आर बी आई ने अगस्त 2023 में रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन बी छः दशमलव पाँच प्रतिशत। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने अगस्त 2023 में रेपो रेट को छः दशमलव पाँच प्रतिशत पर अपरिवर्तित रखा है। रेपो रेट वह दर होती है जिस पर रिजर्व बैंक यानी आरबीआई कॉमर्शियल बैंकों को कर्ज देता है। भारतीय रिजर्व बैंक का रेपो रेट बढ़ाने का उद्देश्य मार्केट से लिक्विडिटी यानी नकदी के फ्लो को कम करना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के अंतिम चरण के हिस्से के रूप में चौवन फीट ऊंचे राष्ट्रीय ध्वज का अनावरण कहाँ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, रानी डांगा में। तो सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी ने आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के अंतिम चरण के हिस्से के रूप में चौवन फीट ऊंचे राष्ट्रीय ध्वज का अनावरण सिलीगुड़ी के रानी डांगा में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने भारत का पहला eco friendly debit card launch किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है option C, Airtel payments bank. तो हाल ही में एयरटेल पेमेंट्स बैंक ने भारत का पहला eco friendly debit card launch किया है। भारत का पहला भुगतान बैंक एयरटेल पेमेंट्स बैंक की बचत बैंक खाते के साथ अपने नए और मौजूद ग्राहकों के लिए eco friendly debit card launch करने वाला पहला भारतीय बैंक बन गया है। अब पिछली वीडियो यानी कल की वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस देश के वैज्ञानिकों ने कमरे के तापमान वाले सुपर कंडक्टर एल के नाइन्टी नाइन की खोज की है, और इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या था? ऑप्शन ए, दक्षिण कोरिया। तो दक्षिण कोरिया देश के वैज्ञानिकों ने कमरे के तापमान वाले सुपर कंडक्टर एल के नाइन्टी नाइन की खोज की है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में कंबोडिया देश के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? और इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।